हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आप लोग का हमारे यूट्यूब चैनल रेलवे ज्ञान में। दोस्तों, आज हम लोग दक्षिण पूर्व रेलवे ग्रुप बी सहायक अभियंता सिविल थर्टी परसेंट प्री चयन के लिए एग्ज़ाम जो हुई थी ADEN की, उसमें maximum marks hundred, time two hours, exam date देख सकते हैं दोस्तों, छः फरवरी 2022 को हुई थी। उसका ओरिजिनल पेपर है, आप लोगों को यहाँ पे सोल्यूशन कराया जा रहा है। इसमें तीन अनुभाग रहते हैं, जिसमें अनुभाग ए में एक से लेकर नब्बे प्रश्न, अनुभाग बी में इक्यानवे से लेकर सौ और अनुभाग सी में दस प्रश्न एक सौ एक से लेकर एक सौ दस तक। टोटल एक सौ दस क्वेश्चन है। तो दोस्तों, अगर आप L D C J E P exam की तैयारी कर रहे हो या ADEN एग्ज़ाम देने वाले हैं तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखेंगे। उसके पहले कहना चाहूँगा, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लेंगे, बेल आइकन का नोटिफिकेशन प्रेस कर लेंगे, क्योंकि हम आप लोगों को कंटिन्यूअस वीडियो प्रोवाइड करते रहते हैं। तो अगर आपने बेल आइकन का प्रेस क्लिक किए रहिएगा तभी आपके पास नोटिफिकेशन जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन सेक्शन ए से, गिट्टी कुशन 300 mm के साथ पीआरसी स्लीपर के ऊपर एलडब्ल्यूआर ट्रैक बिछाए जाने के लिए गिट्टी की आवश्यकता होती है। तो दो, दोस्तों इसमें जो है आंसर होगा ऑप्शन डी, न तो एक न ही दो, यानी जो दिया गया है दोनों गलत दिया हुआ है। ठीक है, इसके बाद सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखेंगे। यदि रेल तापमान की सीमा खाली स्थान के भीतर आती है तो बिना कटिंग या अस्थायी डी स्ट्रेसिंग के डीप स्क्रीनिंग ट्रैक मशीन की जा सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों B, T D plus ten degree Celsius से T D minus twenty degree Celsius. Next question three number देखेंगे। क्रॉसिंग की नाक के सामने चेक रेल के अधिकतम निकासी, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी 48 mm। ठीक है, next question four number, single line के लिए कर्व पर अतिरिक्त फॉर्मेशन चौड़ाई, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी हो जाएगा 150 एम एम। ठीक है, इसके बाद फाइव नंबर क्वेश्चन देखेंगे। संवेदनशीलता के लिए तापमान भिन्नता के खिलाफ यूएसएफडी टेस्टिंग मशीन का कैलिब्रेशन कम से कम खाली स्थान होगा। तो दोस्तों महीने में एक बार यूएसएफडी टेस्टिंग मशीन का कैलिब्रेशन कम से कम महीने में एक बार होगा। इसके बाद सिक्स नंबर क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित शर्तों के तहत स्विचों के नवीनीकरण की योजना बनाई जाएगी, जिसमें पहला विकल्प दिया हुआ है टी डब्ल्यू एस साठ के जी आठ सौ G M T traffic pass करना, दूसरा फैब्रिकेटेड ओ आर एस साठ के जी तीन सौ G M T traffic pass करना। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, दोनों जो कथन दिया गया है दोनों सत्य है। ठीक है, सात नंबर क्वेश्चन देखेंगे। रेल का तापमान अधिक होने पर हॉट वेदर पेट्रोलिंग शुरू की जाएगी, जिसमें दो ऑप्शन दिया गया है, T D plus thirty degree Celsius PSC sleeper track पर स्लीपर घनत्व पंद्रह सौ चालीस प्रति किलोमीटर और ऊपर, TD plus thirty degree Celsius तापमान पीएससी स्लीपर ट्रैक पर स्लीपर घनत्व पंद्रह सौ चालीस नग से कम। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा केवल दूसरा कथन सत्य है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे एट नंबर। जलोढ़ तल और निरंतर बाढ़ वाली नदी के लिए जलमार्ग सामान्य रूप से लेसी के सूत्र द्वारा दी गई चौड़ाई के बराबर होगा। P W is equal to dash, जहां पी डब्ल्यू बराबर मीटर में गीला परिधि क्यू बराबर सौ प्रति सेकेंड में डिजाइन डिस्चार्ज, सी बराबर एक गुणांक। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन ए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर देखेंगे। रेलवे ब्रिज को खाली स्थान वर्षों की आवृत्ति बाढ़ मुक्ति के लिए डिजाइन किया गया है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, पचास वर्षों की आवृत्ति बाढ़ मुक्ति के लिए डिजाइन किया गया है। इसके बाद tenth number question, machine crushed गिट्टी को अस्वीकार कर दिया जाएगा यदि तो इसका आंसर देखेंगे दोस्तों, केवल तीन और चार सत्य है, यानी कि 20 एम एम वर्ग जाल चलनी पर प्रतिधारण 98% से कम, 40 एम एम वर्ग जाल चलनी पर प्रतिधारण 40% से कम। बाकी ये जो एक और दो जो दिया गया है वो गलत है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन इलेवेंथ नंबर देखेंगे दोस्तों। भारतीय रेलवे में ट्रैक गिट्टी के तहत सामान्य परिस्थितियों में अधिकतम सकल घर्षण मूल्य बराबर कितना प्रतिशत है? तो इसका आंसर हो जाएगा तीस प्रतिशत। ठीक है, ऑप्शन सी। बारह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। भारतीय रेलवे लोरम यूएसए में ग्राइंडिंग मशीन के आरजीआई सीरीज के खाली स्थान स्टोन ग्राइंडर का उपयोग कर रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों option D, seventy two stone grinder का उपयोग कर रहा है। इसके बाद तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे। टर्न आउट में जोड़ों को अंतराल रहित बनाना वांछनीय है। इसमें देखिए स्विच की एंट्री, क्रॉसिंग का पैर का अंगूठा, क्रॉसिंग की एड़ी, सबसे अच्छा विकल्प चुनना है। तो इसका आंसर हो जाएगा दो और तीन। ठीक है, option C is the correct answer. चौदह नंबर क्वेश्चन, वेल्ड हेड या वेब और बॉटम फ्लेंज की हाथ से जांच करके पूर्ण वेल्ड का आवधिक परीक्षण निम्नलिखित जांच जांचों का उपयोग करके किया जाता है। तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन सी, एक, दो और तीन, यानी कि जीरो डिग्री, पैंतालीस डिग्री, सत्तर डिग्री। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे पंद्रह नंबर। निम्नलिखित नियमित मशीन का उपयोग कभी-कभी जियो ग्रिड बिछाने के लिए भी किया जाता है। तो इसका सबसे अच्छा विकल्प क्या होगा? तो इसका हो जाएगा दोस्तों बी, केवल दो, यानी कि बीसीएम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन सोलह नंबर देखेंगे दोस्तों। ध्यान से पढ़ें, दो कथन दिया हुआ है। यात्री गाड़ियों को प्राप्त किया जाता है या भेजा जाता है उन्हें वन इन ट्वेल्व घुमावदार स्विच या फ्लेयर के साथ रखा जाना चाहिए। दूसरा कथन है 8.5 में से वन टर्नआउट कर्व स्विच के साथ डीआरएम के अनुमोदन से स्ट्रेट ट्रैक से टेक ऑफ करते हुए असाधारण परिस्थितियों में लगाया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा option A is the correct, यानी कि केवल कथन एक सही है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे सत्रह नंबर, विभिन्न क्षेत्रों में पुलों के उप संरचनाओं के डिजाइन के लिए भूकंपीय बलों को नीचे दिया गया माना जा सकता है। देखिए दोस्तों, इसमें तीन कथन दिया हुआ है, तो इसमें सबसे अच्छा विकल्प बोल रहा है, सबसे अच्छा विकल्प option A is the correct answer, एक और दो सही है। यानी कि एक में बोल रहा है जेन जोन एक से तीन केवल साठ मीटर से अधिक या पंद्रह मीटर से अधिक की कुल लंबाई के पुलों के मामले में। दूसरा, जोन चार और पाँच सभी अवधियों के लिए भूकंपीय बलों पर विचार किया जा सकता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन अठारह नंबर, समूह ए मार्ग की गति क्षमता, तो इसका आंसर हो जाएगा 160 किलोमीटर प्रति घंटा। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, एक लंबवत वक्र केवल ग्रेड के जंक्शन पर प्रदान किया जाएगा जब ग्रेड के बीच बीच गणितीय अंतर बराबर या उससे अधिक हो। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी चार एम एम प्रति मीटर। ठीक है, इसके बाद ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन देखेंगे, one in twelve T W S turn out में अनुमेय गति, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी पचास किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे ट्वेंटी वन, रेल की पेंटिंग के लिए विशिष्टता एंटी संक्षारक बिटुमिनस ब्लैक पेंट के रूप में है, अनुरूप है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा option C I S nine eight six two. दोस्तों L D C J E P वे हो या ADEN हो, सिलेबस सेम ही होता है। ठीक है, थोड़ा बहुत अंतर होता है ADEN का, जिसमें कि वर्क्स हो गया, ट्रैक्शन हो गया। तो जो हमें L D C J E में आने वाला है उसे कम से कम आप लोग इस वीडियो के माध्यम से ज़रूर देख लीजिएगा। ऐसा नहीं सोचिएगा कि ADEN का है तो हम नहीं देखेंगे। ठीक है, ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन देखेंगे, ट्रैक मशीन ऑपरेटर के लिए जारी किया गया योग्यता प्रमाण पत्र किसके लिए मान्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन बी थ्री इयर्स। ठीक है, ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एक गश्ती दल के चलने की गति को इस रूप में लिया जा सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री किलोमीटर प्रति आवर्स। ठीक है, इसके बाद ट्वेंटी फोर नंबर क्वेश्चन, रात के दौरान हिंसक रूप से लहराई गई सफ़ेद रोशनी का उपयोग किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा stop signal, option C is the correct answer. Twenty five number, one in twelve में एक की पीएससी फैनसेप्ट आकार का लेआउट कुल लंबाई। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा उनतालीस हज़ार नौ सौ पचहत्तर। ठीक है, और साढ़े आठ में एक रहता तो अट्ठाईस हज़ार सात सौ नवासी M M. Next question twenty six number देखेंगे, एक प्रमुख पुल एक है। तो इसका आंसर हो जाएगा मेजर ब्रिज का बात हो रहा है ना, तो मेजर ब्रिज इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उपरोक्त में से कोई एक, जिसका कुल जलमार्ग 18 रेखीय मीटर या उससे अधिक है, जिसमें किसी एक स्पैन में 12 लीनियर मीटर या उससे अधिक का स्पष्ट उद्घाटन हो। ठीक है, option C is the correct answer. इसके बाद 27 नंबर ध्यान से पढ़ें और उसके बाद सबसे अच्छा विकल्प चुनना है। तो ऑप्शन कथन जो एक दिया हुआ है, 60 के जी नब्बे यूटीएस रेल की कुल सेवा जीवन 800 जीएमटी है, बावन के जी नब्बे यूटीएस रेल की कुल सेवा जीवन 525 जीएमटी है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा दोनों सही है, क्योंकि जो कथन दिया हुआ है दोनों करेक्ट दिया हुआ है। 28 नंबर क्वेश्चन, नई रेल शुरुआत में रेल निर्माण संयंत्र में परीक्षण के आरंभिक बिछाने के बाद क्षेत्र में पहला परीक्षण किसके पारित होने के बाद किया जाना चाहिए? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, निर्धारित सेवा जीवन का 15%। 29 नंबर क्वेश्चन, आईएमआर या आईएमआरडब्ल्यू के रूप में रेल दोष का पता चलने के बाद वेब के दोनों किनारों पर पेंटिंग के प्रकार को इंगित करें। तो दोस्तों इसका होता है लाल रंग के साथ 3 cross. D is the correct answer. 30 number question देखेंगे, ध्यान से पढ़ें, डिजाइन लोड है, तीन कथन दिया गया है, उसमें से सबसे अच्छा विकल्प बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सभी सही है, 1 2 3 यानी तीनों सही है। यह डिजाइन की विधि में उपयोग के लिए किया जाना लिया जाने वाला भार है। कार्य तनाव विधि के मामले में यह विशेषता भार है। यह लिमिट स्टेट डिजाइन के लिए उपयुक्त आंशिक सुरक्षा कारक के साथ विशेषता लोड है। 31 नंबर क्वेश्चन, क्लोरीन मिलाकर पानी के क्लोरी-, क्लोरीनीकरण के दौरान कीटाणु शोधन किसके कारण होता है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा केवल एक सही है, हाइपोक्लोरस अम्ल। ठीक है, इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। 32 नंबर क्वेश्चन, BODS 5 दिनों के तापमान पर जैव रासायनिक ऑक्सीजन की मांग का प्रतिनिधित्व करता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 20 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, इसके बाद 33 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, वक्र के भविष्य के लेआउट को डिजाइन करने के उद्देश्य से संक्रमण वक्र की लंबाई की गणना के लिए सबसे अच्छा विकल्प चुनें। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी एक और दो दोनों सत्य हैं, क्योंकि ग्रुप ए रूट के लिए 160 किलोमीटर प्रति घंटा होता है और ग्रुप बी रूट के लिए 130 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार। यहाँ पे बी रहना चाहिए, ठीक है। <clears throat> तो एक और दो सत्य हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे 34 नंबर, जीएफएन लाइनर का कलर कोड। तो इसका हो जाएगा 34 का एक और दो दोनों सत्य है। रेल सेक्शन 60 केजी, स्लीपर बावन किग्रा स्लीपर पिंक, रेल सेक्शन 60 केजी और स्लीपर रेल सेक्शन 60 केजी के लिए है सफ़ेद, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन 35, कर्षण क्षेत्र में OHE से 4 मीटर सुरक्षा मंजूरी बनाए रखने के लिए पेड़ की शाखाओं की दिन प्रतिदिन ट्रिमिंग जहां भी आवश्यक हो अधिकृत द्वारा की जाएगी। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा सी, टीआरडी कर्मचारी और पर्यवेक्षक। 36 नंबर, क्रॉसिंग भाग में गेज मानक ड्राइंग में निर्धारित गेज के संबंध में खाली स्थान होना चाहिए, अर्थात सोलह सौ तिहत्तर एम एम दोनों नए बिछाने या नवीकरण के मामले में और सेवा के दौरान। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए जीरो एम एम से चार एम एम, ठीक है। इसके बाद thirty seven number question, broad gauge track के लिए किसी भी इमारत या अनुदैर्घ्य सीमा बाड़ की न्यूनतम क्षैतिज दूरी यात्री प्लेटफार्म के ट्रैक की केंद्र रेखा से जो द्वीप प्लेटफार्म पर नहीं है, नए कार्यों या मौजूदा कार्यों में परिवर्तन के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा six eight three zero M M, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आवधिक चिकित्सा परीक्षा पीएमई एसएससी जेई पीवे बहुत चार साल से पैंतालीस साल तक और फिर हर दो साल में पचपन साल तक और उसके बाद सालाना सेवानिवृत्ति तक। दूसरा गैंगमेट पैंतालीस वर्ष की आयु प्राप्त करने पर और वहाँ हर साल हर पाँच साल के बाद। तो सबसे अच्छा विकल्प जो होता है थर्टी एट का ऑप्शन सी, यानी कि दोनों जो दिया गया है कथन सही है, ठीक है। Thirty nine number question, PHP pump horse power metric pump horse power के लिए समीकरण, जहां एच बराबर चूषण स्तर से उच्चतम बिंदु तक मीटर में ऊर्ध्वाधर ऊंचाई, एल बराबर लीटर पानी प्रति मिनट और एच बराबर मीटर में घर्षण में खो गया सिर। तो दोस्तों इसका हो जाएगा बी पी एच पी बराबर L H plus H divided by four five six zero. Forty number question देखेंगे, जब वायरल संक्रमण से सुरक्षा की आवश्यकता होती है अवशिष्ट मुक्त क्लोरीन न्यूनतम होनी चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा zero point five M G प्रति एल। ठीक है, forty one number question, foot plate stop की मेडिकल फिटनेस की श्रेणी विजन टेस्ट की श्रेणी है। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ए वन। ठीक है, फोर्टी टू नंबर, अनिवार्य सेवानिवृत्ति की सजा हटाने या सेवा से बर्खास्त अधिकारी के द्वारा केवल लगाया जाना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नियुक्ति प्राधिकारी। फोर्टी थ्री नंबर, निरंतर श्रेणी के रेल कर्मचारी के लिए साप्ताहिक कार्य घंटे से कम नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा फोर्टी थ्री का बी फोर्टी एट आवर्स। इसके बाद forty four number, post retired complementary pass के लिए कितनी सेवा न्यूनतम की आवश्यकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बीस साल। A is the correct answer. Forty five number question देखेंगे, वह समय जिसके भीतर अपीलीय अधिकारी की अपील की जा सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी फोर्टी फाइव डेज। ठीक है, इसके बाद फोर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, एक रेल सेवक को एक बार में दी जा सकने वाली औसत वेतन पर अधिकतम छुट्टी होगी। तो इसका आंसर हो जाएगा एक सौ अस्सी दिन, यानी C is the correct answer. Forty seven number question देखेंगे, child care leave sorry child care leave के दौरान वेतन। तो इसका आंसर हो जाएगा सौ परसेंट पहले तीन सौ पैंसठ दिन और अस्सी परसेंट अगले तीन सौ पैंसठ दिनों के लिए। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन, एक सेवानिवृत्त रेलवे अधिकारी पीटीओ की संख्या का हकदार है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी जीरो। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी नाइन नंबर देखेंगे, रिपोर्ट करने के बाद किसी अधिकारी द्वारा नियुक्ति आदेश के लिए अनिवार्य प्रतीक्षा की अवधि को माना जाना चाहिए। तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ड्यूटी पर।
इसके बाद 50 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, S P A A sorry S P A double R O W का फुल फॉर्म। तो दोस्तों इसका आंसर होता है option C, smart performance appraisal report recording online window. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 51 देखेंगे, डीम्ड सस्पेंशन के तहत रेल सेवक के लिए प्रयुक्त एसएफ है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एसएफ वन। इसके बाद 52 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, जब नियुक्ति प्राधिकारी उपलब्ध नहीं है तो नियुक्ति प्राधिकारी के रूप में किसे माना जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी जीएम। ठीक है, 53 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी अस्पताल में छुट्टी की हकदार है? तो दोस्तों इसका आप लोग आंसर कमेंट में ज़रूर बताएंगे। ठीक है, इसके बाद 54 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, IRPSM के लिए खड़ा है। तो इसका आंसर हो जाएगा option D Indian railway project sanction and management, यानी भारतीय रेलवे परियोजना स्वीकृति और प्रबंधन। 55 नंबर क्वेश्चन, MPLAD योजना के तहत प्रत्येक सांसद को प्रति वर्ष विकास कार्यों के लिए कितनी धनराशि आवंटित की जाती है? तो दोस्तों प्रति वर्ष 5 करोड़ रुपए आवंटित की जाती है। 56 नंबर, FOIS का अर्थ है, तो इसका जो है फुल फॉर्म होता है फ्रेट ऑपरेशंस इंफॉर्मेशन सिस्टम, यानी B is the correct answer. 57 ठेकेदार को सुरक्षा जमा की वापसी, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सबसे ऊपर। ठीक है, 58 नंबर क्वेश्चन, कर्मचारी कल्याण के अंतर्गत आ रहा है, staff welfare coming under demand number 11, यानी B is the correct answer. 59 number question, गुलाबी किताब, तो इसका आंसर हो जाएगा ए और बी दोनों। डब्ल्यू पी में 2.5 करोड़ से अधिक की लागत वाले कार्यों की सूची में शामिल है। पिंक बुक मांगों में सूचीबद्ध कार्यों को संसद और विनियम द्वारा विनियोग द्वारा वोट दिया जाता है, राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत। 60 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा जोड़ा सही है? तो दोस्तों इसका हो जाएगा बी, नई लाइनें ग्यारह योजना प्रमुख, ठीक है। Sixty one number question, charge of store में शामिल होंगे, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ऊपर से सभी, ठीक है। सिक्सटी टू नंबर क्वेश्चन, ठेकेदार द्वारा विलंब के कारण जीसीसी के खंड खाली स्थान के तहत पूर्ण होने के मूल अवधि के एक महीने की अवधि के लिए समय विस्तार दिया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, सत्रह का B. Sixty three number question, अनुरक्षण प्रमाण पत्र जारी करने के लिए सक्षम प्राधिकारी आमतौर पर अनुबंध पर हस्ताक्षर करने के लिए सक्षम होने वाला प्राधिकारी होगा। यदि यह सक्षम प्राधिकारी जेए ग्रेड से कम रैंक का है तो एक खाली स्थान काम से संबंधित को प्रमाण पत्र जारी करना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा जेए ग्रेड अधिकारी, ठीक है। सिक्सटी फोर नंबर क्वेश्चन, ठेकेदार विस्तारित अवधि के भीतर काम पूरा करने में विफल रहता है और फिर सक्षम प्राधिकारी ने अनुबंध को समाप्त करने का निर्णय लिया, किस खंड के तहत अनुबंध समाप्त किया जा सकता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जीसीसी के कारण sixty two. Sixty five number, DRF का मतलब है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी, मूल्यह्रास रिजर्व फंड यानी डिप्रेसिएशन रिजर्व फंड, ठीक है। Sixty six number question, IPAS का फुल फॉर्म, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों D, integrated payroll and accounting system यानी एकीकृत वेतन रोल और लेखा प्रणाली। D is the correct answer. Sixty seven number question, EDAS का फुल फॉर्म, तो इसका आंसर हो जाएगा option B, electronic drawing approval system, ठीक है। सिक्सटी एट नंबर क्वेश्चन, भारतीय रेलवे ने आरबीसीएस नामक ई मॉड्यूल विकसित किया है, आरबीसीएस का पूर्ण रूप क्या होगा? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा रेल भूमि क्रॉसिंग सेवा, यानी D is the correct answer. Sixty nine number, एक उचंत खाता शेष है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी, डेबिट या क्रेडिट। सत्तर नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है, ध्यान से पढ़ें। रतौंधी विटामिन ए की कमी के कारण होती है, बेरी बेरी विटामिन बी की कमी से होता है, स्कर्वी रोग विटामिन सी की कमी से होता है, रिकेट्स विटामिन डी की कमी के कारण होता है। तो दोस्तों इसमें से कौन सा कथन असत्य है? तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई नहीं, क्योंकि सभी जो दिया गया है सब सही दिया हुआ है, ठीक है, इसलिए D is the correct answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन 71, आवासीय भवन रख रखाव के लिए राजस्व आवंटन है, तो इसका आंसर हो जाएगा J five one zero. Seventy two number, Bharat में हर साल किस दिन शहीद दिवस मनाया जाता है? जनरल नॉलेज से क्वेश्चन ये सब है दोस्तों, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए 30 जनवरी। 73 नंबर क्वेश्चन, चुनाव आयोग द्वारा नवीनतम अधिसूचना के अनुसार चुनाव आयोजित किया जाएगा। 73 का हो जाएगा D is the correct answer, UP, Punjab, Goa, Manipur. ठीक है, इसके बाद 74 नंबर, शोर को में मापा जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा डेसिबल। ठीक है, इसके बाद 75 नंबर क्वेश्चन, आमतौर पर इंसान का दिल एक मिनट में कितनी बार धड़कता है? तो इस, इसका आंसर हो जाएगा 72, यानी C is the correct answer. 76 number, insulin खाली स्थान में सक्रिय होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अग्नाशय। नेक्स्ट क्वेश्चन 77 नंबर, एक चिकित्सा प्रक्रिया जिसके दौरान शरीर के एक हिस्से से ऊतक का एक छोटा सा नमूना निकाला जाता है क्या कहलाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा बायोप्सी, बायोप्सी कहलाता है। 78 नंबर, निम्नलिखित में से किस गैस के बढ़ने से ग्लोबल वार्मिंग होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा carbon dioxide, B is the correct answer. 79 number, भारतीय संविधान का संरक्षक कौन है? तो दोस्तों भारत के मुख्य न्यायाधीश। ठीक है, 79 का बी। इसके बाद 80 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, भारत के राष्ट्रपति की शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? तो इसका आंसर हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश। इसके बाद 81 नंबर क्वेश्चन, लोकसभा और राज्यसभा के संयुक्त सत्र की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष। 82 नंबर क्वेश्चन, ध्यान से पढ़ें, क्षेत्रीय रेलवे की कुल संख्या 19, डिवीजनों की कुल संख्या 72, तो सबसे अच्छा विकल्प चुनना है, तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त में से कोई भी सही नहीं है, ये दोनों गलत दिया हुआ है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन 83, हाल ही में रेलवे बोर्ड ने स्टेशनों के विकास के लिए स्टेशन विकास शुल्क एसडीएफ लगाने का प्रस्ताव दिया था, जीएसटी को छोड़कर प्रति यात्री अधिकतम एसडीएफ है, तो इसका आंसर हो जाएगा सी 50 रुपये। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, 84, भारत के वर्तमान मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट में बताएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 85 नंबर, हाल ही में माननीय एम आर ने एस ई आर में यात्री सेवाओं को खोलने के लिए आधारशिला रखी है। तो दोस्तों ये करंट अफेयर से क्वेश्चन हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर इसमें दिया हुआ है बालासोर और गोपीनाथपुर। और नेक्स्ट क्वेश्चन 86, हाल ही में प्रधानमंत्री ने 26 दिसंबर को किस रूप में मनाने की घोषणा की है? तो ये भी जो है करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन हो गया। इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, वीर बाल दिवस। 87 नंबर, हाल ही में शास्त्रीय नृत्यांगना बिरजू महाराज का निधन हो गया है, वह किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा Kathak. 88 number, Jhansi railway station का नया नाम क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा बाई वीरांगना लक्ष्मीबाई। 89, गार्ड का नया पदनाम क्या है? तो ट्रेन मैनेजर यानी ट्रेन प्रबंधक। 89 का option A is the correct answer. 90 number, उस रेलवे स्टेशन का नाम बताइए जिसे हाल ही में जापानी शैली का पीओडी होटल मिला है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, मुंबई। इसके बाद अनुभाग बी 1 से लेकर 90 तक क्वेश्चन हम लोगों ने कंप्लीट किया। अभी 91 से 100 तक अनुभाग बी देखेंगे। हाल ही में जिनकी 125वीं जयंती 23 जनवरी 2022 को मनाई गई। तो दोस्तों 23 जनवरी 2022 को 125वीं जयंती किसकी मनाई गई? तो इसका आंसर हो जाएगा नेताजी सुभाष चंद्र बोस। 92 नंबर, आरटीपीसीआर का फुल फॉर्म। तो इसका आंसर हो जाएगा reverse transcription polymerase chain reaction, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 93, निम्नलिखित में से किसने हाल ही में 2022 में घोषित पद्म भूषण को स्वीकार करने से इनकार कर दिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, बुद्धदेव भट्टाचार्य, ठीक है। 94 नंबर, निम्नलिखित में से कौन मास्टर ग्रंथि है? तो इसका आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। D is the correct answer. 95 number, railway board के वर्तमान अध्यक्ष और सीईओ कौन है? तो इसका आंसर आप लोग कमेंट में बताएंगे, ठीक है।
95 का भी कमेंट करेंगे। 96 number, a little book of India celebrating 75 years of independence किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी रस्किन बॉन्ड। ठीक है। 97 नंबर, एल एच बी का पूर्ण रूप क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा C Link Hoffman Bush. 98 number question, Bharat की पहली आरटीपीसीआर किट किसके द्वारा विकसित ओमाइक्रोन वेरिएंट का पता लगाने के लिए है? तो इसका आंसर हो जाएगा option A Tata MD. 99 number, जिसे हाल ही में पश्चिम बंगाल से यूनेस्को अमूर्त सांस्कृतिक विरासत टैग में शामिल किया गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा option A Durga Puja. 100 number question देखेंगे, इधर पदनाम दिया हुआ है और इधर नाम दिया हुआ है, ठीक है, और इसमें से सही मिलान कीजिए। तो दोस्तों डी दिया हुआ है, यानी पहला का दूसरा, बी का पहला, सी का चार और डी का तीन। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुभाग सी देखेंगे, सेक्शन सी, जिसमें राजभाषा हिंदी है, 101 से लेके 110 तक। ठीक है, जो कि L D C J E P V हो या ADEN हो या कोई भी विभागीय एग्जाम हो जिसमें राजभाषा हिंदी से क्वेश्चन आते रहते हैं, तो इसे आप लोग जरूर देखेंगे। 101 नंबर क्वेश्चन, राजभाषा अधिनियम उन्नीस यथा संशोधित 1976 की किस धारा के तहत संसदीय राजभाषा समिति का गठन किया गया? तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा बी, धारा चौदह, सॉरी धारा चार। ठीक है। 103 नंबर दोस्तों अब हम लोग अनुभाग ए और बी के बाद अनुभाग सी देखेंगे। इसमें 101 से लेके 110 तक राजभाषा हिंदी से क्वेश्चन है। 101 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, केंद्रीय सरकार के कार्यालय से हिंदी में प्राप्त पत्रों का उत्तर अनिवार्य रूप से हिंदी में ही दिया जाना है। राजभाषा नियम 1976 के किस नियम से यह शासित है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, नियम पाँच।
102 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, राजभाषा अधिनियम उन्नीस यथा संशोधित 1976 की किस धारा के तहत संसदीय राजभाषा समिति का गठन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी धारा चार। 103 नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तीन सौ तिरालीस। एक सौ चार नंबर क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद सुमेलित है? तो इसका आंसर हो जाएगा सी, अनुच्छेद 345 राज्य की राजभाषा। 105 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कौन सा राज्य क्षेत्र ख में आता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पंजाब। ठीक है, 106 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रिटेंड का उचित हिंदी अर्थ होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रोक कर रखा जाए। 107 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, राजभाषा का वार्षिक कार्यक्रम कौन सा मंत्रालय तैयार करता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी गृह मंत्रालय। 108 नंबर क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद तीन के अनुसार कितने कालावधि तक के लिए संघ के राजकीय प्रयोजनों में के लिए अंग्रेजी का प्रयोग किया जाना सुनिश्चित किया गया था? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए संविधान के प्रारंभ से पंद्रह वर्ष तक के लिए। 109 नंबर क्वेश्चन देखेंगे, एक्ट अकॉर्डिंगली का उचित हिंदी अर्थ होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सी तदनुसार कार्यवाही करें। 110 नंबर क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों, हिंदी भाषा का प्रशिक्षण तीन स्तरों पर दिया जाता है। कथन एक प्राज्ञ या पाठ्यक्रम जिसका स्तर ग्रेजुएट के हिंदी के बराबर है होता है। कथन दो प्रबोध या पाठ्यक्रम जिसका स्तर इंटरमीडिएट प्लस टू हिंदी के बराबर होता है। कथन थ्री प्रवीण या पाठ्यक्रम जिसका स्तर प्राइमरी स्कूल के हिंदी के बराबर होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा, ये जो तीनों कथन दिया हुआ है दोस्तों ये गलत दिया हुआ है, यानी D is the correct answer. ठीक है, तो दोस्तों अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना न भूलें, लाइक ज़रूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि हम आप लोगों को L D C G D C exam से रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहते हैं। तो दोस्तों हमारे चैनल से जुड़ने के लिए और इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।